राइगर सहर की बेटी सुभांगी की रहस्टे मई मौत के मामले में पुलिस फ्रंड फुट पर आ गई है। कोतवाली पुलिस ने 24 घंटे के भीतर आरोपित पर हत्या और बलक्कार का मामला दर्ज कर लिया है। सुत्रों की मताबिक मौत से पहले बलक्कार हुआ था जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी। पुलिस ने इस मामले के आरोपित किसन चौहान को कल ही हिरासत में लिया था जिसके बाद पुस्ताच के दौरान किसन चौहान ने अपना आपराद कबूल कर लिया है। राइगर सहर की बेटी सुभांगी की रहस्य मई मौत के मामले में पुलिस फ्रंट फूट पर आ गई है। कोत्वाली पुलिस ने 24 घंटे के भीतर आरोपित पर हत्या और बलातकार का मामला दर्श कर लिया है। आपको बता दें किमरितिका के साथ मौत से पहले बलातकार हुआ था जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी। पुलिस ने इस मामले के आरोपित किसन चौहान को कल ही हिरासत में ले लिया था। जिसके बाद पुछ ताच के दोरान किसन चौहान ने अपना अपराद भी कबूल कर लिया है। इधर पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में मौत से पहले बलातकार की पुष्टी हो चुके थी। जिसके बाद पुलिस टीम ने सारे फॉरेंसिक साक्ष एकठे कर पुलिस ने हत्या और बलातकार का मामला आरोपित के खिलाब दर्ज कर लिया है। बहरहाल इस पुरे मामले में पोस्ट मार्टम रिपोर्ट सबसे एहम होगी क्योंकि आरोपित द्वारा दिये गए बयान, फॉरेंसिक साक्ष और सौट पोस्ट मार्टम रिपोर्टों में डक्टरों द्वारा लिखे गए मेडिकल ओपिनियन में समानता नजर नहीं आ रही पूरा निया मिले और उसको जो भी दोसी है, जो भी जिस प्रकाट आया है, उसको सजा मिलना चाहिए है। मेरे वाइक में मेरे सान। अवापिस आ हैं। मेरे फिल्हका लाकर जड़ा रखी है। कौन लड़के उनको जानते हैं अप लोगalities. उसको नहीं जानता है। एक उलुक काला खाला अ लंबा है। मिरा जान॥ है। मेरे व्हीरी शार्टीत, एक बceğक्डा ही। आप लोग कितने बदे बदा चला कि तवियत खराब है और हॉस्पिडल में बदे दो बजे के आसपास मेर खिक आपिस आज अपने टाइम पता चला आपको क्या लड़की सीधी साधी कभी कहीं नहीं निकलती थी सेंटर जाती थी सेंटर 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 रात को हमारी बड़े भीयकी लड़की का उस्टाज बड़े था तो मनाइं करते रात को बारे एक बजे तक काटे हैं खाय बेनाचे गाये और एक बज़े वाफिस आई है और सोई कल दिनांग को जिला अस्पताल में एक यूती की मृत अवस्था में उस्टाल चोड़ा गया था जिसको पचनामा पश्चात पीएम कराने के लिए बेजा गया था उसी दिनांग को मृत का के पिता के द्वारे एक आवेदन परस्तूत किया गया है जिसमें उन्होंने बताय के साथ अनूनी हुई है और घटना घटी है उस अवेदन के अधार पे थानक पत्वाली में अबरात क्रमांग 501 के पंजिबत किया गया है जिसमें आईपीसी की धारा 365, 342, 376 और 302 के अधाथ आईपीसी के अधाथ अबरात पंजिबत किया गया है साथ ही आरोपी किशन च 24